Hello everyone, welcome to online class. टीयर इसके पहले के लेक्चर में हमने present tense, past tense को पढ़ लिया था कि reported speech में हम उसको कैसे change करते हैं जब direct से indirect में हम convert करते हैं. ठीक है? I hope कि आपको lecture देखने के बाद उतनी बाते समझ में आ गई होगी. Next अब हमारा जो tense आता है वो future tense होता है कि जब reported speech हमारी future tense में होती है तो हम कौन सी changing करते है reported verb में कोई changing नहीं है reported verb हमारा past tense में ही चल रहा है changing हमारी reported speech की हो रही है इस चीज़ को हम बार बार आपको बता रहे हैं यहाँ प्याफ confused नहीं होंगे बिल्कुल भी ठीक है तो आज हम पढ़ेंगे एक future tense को बदलने के लिए यानि reported speech में जब जो sentence होगा वो हमारा जब future tense में होगा तब हम उसमें कौन सी changing करेंगे ज़्यादा changing उसमें हमें कुछ नहीं करनी होगी इसलिए हम आपको सिर्फ example से ही उसको समझा देंगे तो जल्दी से आपको समझ में आ जाएगा ठीक है तो सबसे पहले हमने थोड़ा सा definition लिखा हुआ इसका यदि reported speech के वाके में will या cell का प्रयोग हो तो direct speech को indirect speech में परिवर्तित करते समय will के अस्थान पर would तथा cell के अस्थान पर सुड का प्रयोग अवस्य किया जाना चाहिए तो dear friends अपनी बात समझ में आई होगी कि reported speech पे हमारा यानि यदि हमारा reported speech किसमें है present indefinite tense में है present indefinite के साथ main verb की first form लगती है तब हम उसको क्या करेंगे यदि will cell लगा हुआ है तो हम उसको किसमे change कर देंगे cell को suit में करेंगे will कोwood में करेंगे बाकी हमें उसमें कोई और changing नहीं करनी यानि tance में हमें कोई changing नहीं करनी है tense जैसा है वैसे ही दूसरा हमने लिखा है उसके बाद उपरोगदनीय मानूसार यानि जो changing आपने उपर देखा है reported verb तथा reported speech के बीच कॉमा को हटा कर that का प्रयोग करें यानि कॉमा हटे का that का प्रयोग होगा वहाँ प्रक्रिया चलेगी पहले वाली दूसरी प्रक्रिया इसमें changing कहां पर यह हो रही है कि reported speech के tense में कोई परिवर्तन नहीं करना चाहिए मतलब कि ऐसा नहीं है कि आपका future indefinite tense है तो हम उसको किसी all indefinite tense में करेंगे नो यदि हमारा reported speech future indefinite tense में है तो हम सिर्फ cell would में changing करेंगे cell will में changing करेंगे ना कि हम tense में changing करेंगे टेंस को हम वैसे करेंगे जैसा कि वो है ठीक है तो हमने यहाँ पर डर्य को बनाया है he इस अलगात टे दीक हैं तो आईध्यम्ट मेरी के साथ द्दार करते हैं तो आदर सबजेक्ट भर प्रूह और करते हैं है ना ये हमारा future indefinite tense है, future indefinite में हम main वर्वी की first form को लगाते हैं, तो ये हमारी go क्या है, first form है, हमको tense में कोई परिवर्तन नहीं करना है, हमको परिवर्तन किस में करना है, sell या will में करना है, परिवर्तन reported verb में क्या होगा, set to me है, यानि object है, थमसेट को किस में करेंगे टोल्ड में करेंगे चलिए इसको हम बनाते हैं मोहन टोल्ड मी दैट सोहन वुड सोहन वुड गो टू कानपूर ठीक है क्या करना है हमको कोई चेंजिंग यानि टेंस में कोई भी चेंजिंग नहीं होनी है जो चेंजिंग सिर्फ सैल और वुड में होनी है यानि सैल और विल में होनी है उसके बाद आप ये ध्यान देंगे यदि हमारा यह affirmative में है यानि तो हम इसको affirmative में करेंगे negative में होता तो हम negative में करते ठीक है हम next हम चलते है future continuous अब future continuous में देखिए example हम आपको समझा रहे हैं क्योंकि इसमें कोई changing है नहीं तो आपको नियम ज़्यादा लिखनी की जोरोत नहीं है तो सिर्फ आप example ही समझ लीजे है न हमने यहाँ पर लिखा हुआ है Rita said to Gita Sarita will be reading a novel अब आप देखिए यहाँ पर सरीता क्या है other subject है इसलिए हमने will लगाया है continuous में हमारा बी लगता है will के साथ हम बी लगाते हैं में वर्भी की first form उसके साथ हम ing जोडते हैं इतनी बात clear है न अब हमको क्या करना है इसमें will को हमें would में करना है बाकी हम sentence वैसे write कर लेंगे तो हम यहाँ पर लिखेंगे Rita said to Gita Rita told Gita that Sarita would we reading a novel ठीक है इतनी बाते clear हो गई न अब next हमारा कॉम सा टेंस आएगा future perfect tense next हमारा future perfect tense है तो हम future perfect को वैसे ही change करेंगे जैसे हमने इन सब को change किया तो इसमें हम क्या करेंगे देखें इसका इसका भी example हमने write क्या हुआ है मुकेश said to me the postman will have delivered the letters इसमें भी वही प्रक्रिया करनी है ठीक है न मतलब will को हम क्या करेंगे would me change कर देंगे बागी हम same two same message write कर देंगे तो हम यहां प्लिकेंगे मुकेश told me मुकेश told me that the postman would have delivered the letters dear friends अब आप देखेंगे यह हमारा कौन सा है future perfect tense है future perfect tense में हम will sell के साथ have लगाते हैं और इसमें हम main verb की third form को लगाते हैं ठीक है कि निक्स्ट अब हम चलते हैं अगले टेंस पर future perfect continuous tense में इसमें हम देखें विल हैव बीन का प्रियोग करते ठीक है तुम नेक्स्ट हम ट्राइ करते है future perfect continuous tense future perfect continuous tense की क्या पहचान होती है कि इसमें हमें समय के निश्चितता होती है है ना यानि time हमको दिया हुआ होता है यह हमको पता हुआ होता है कि काम कब से शुरू हुआ है तो सबसे बड़ी पहचान इसकी यह होती है since और for की पहले लेक्चर में हमने आपको बताया था since का प्रियोग हम कहां करते हैं और for का प्रियोग हम कहां करते हैं I hope कि आपने उसको देखा होगा और आपको मालूम भी होगा तो next इसको हम try करते हैं रमेश सेटो में राकेस विल नॉट है बीन कुकिंग फूड सिंस मॉर्निंग डियर इस्टुडेंट्स हमें कोई चेंजिंग नहीं करनी है ये संटेंस हमारा निगेटिव में है तो हम नॉट को लगाके वैसे संटेंस को राइट करेंगे सिर्फ हम विल को वुड में राकेस वुड नॉट है बीन कुकिंग फूड सिंस मॉर्निंग सिंस मॉर्निंग यहां पे सिंस मॉर्निंग है यानि कि सुबह से हमने आउंको बताया था कि जब भी दिन का पहर हो चाहे सुबह हो साम हो दो पहर हो रात हो वहां पे हम सिंस का प्रियोग करते हैं क्योंकि वो हमारा निश्चीत होता है ना कि अनिश्चीत होता है या सता के दिनों के जब नाम होते हैं संडे मंडे टूजडे वहाँ पे भी हम सिंसका प्रयोग करते हैं या फिर जब महीनों के दिनों के नाम होते हैं जैसे कि जनवरी फर्वरी मार्च अप्रेल वहाँ पे भी हम सिंसका ही प्रयोग करते हैं और यदि, टाइम दिया हुआ हो, जैसे कि, एक बजे, दो बजे, तीन बजे, तब भी हम justification का प्रियोग करेंगे, या तो फिर सन दिया हुआ होगा, जैसे कि, 2020, 12, 22, तब भी हम consistent का प्रियोग करेंगे, कहने का मतलब यह ही, अगली changing हमारी अब pronoun की होने वाली है ठीक है अब हम pronoun को पढ़ेंगे सबसे पहले तो हम यह जानेंगे कि pronoun कौन कौन से होते हैं हमने दो पार्ट में pronoun को write क्या हुआ है पहले पार्ट में हमने लिखा है कि He, See, You, It, They, We, Those, These, This, Us, I दूसरा पार्ट है Dear friends, pronouns जो होते हैं सबसे पहले तो हम person के अधार पे तीन भागों में बाटते हैं जो pronoun होगे आपने पढ़ा भी होगा तेंस आपने पढ़ा है तो आपको मालूम होगा बहुत ज़्यादा यह define करने वाली चीज़ नहीं है बट फिर भी basic मालूम होना चाहिए इसलिए हम आपको यहां पे बता दे रहे हैं कि pronoun को हम तीन टाइपस में उसको डिवाइड करते हैं फर्स्ट परसन के अधार पे, सेकेंड परसन के अधार पे and थर्ड परसन के अधार पे हमने right भी किया हुआ है क्योंकि किसी भी चीज़ को जानने से पहले हम उसकी basic चीज़ों को जानना पड़ता है ठीक है? तो हमने यहां पे लिखा हुआ है परसन के अधार पे pronoun को तीन भागों में बाटा गया है वो कौन-कौन से है पहला first person है, दूसरा second person है, तीसरा third person है अब हमको यह देखना है कि first person में कौन-कौन से pronoun आते है तो first person में I, V, Me, My, Mine, Our, Us यानि इतने सारे pronouns जो होते हैं वो हमारे किसमें आते हैं first person में आते है and second person में कौन-कौन से आते हैं you, your, yours यानि ये you, your और yours ये सारे किसमें आते हैं second person में आते हैं अब हम third person को देखते हैं third person में कौन से pronoun आते हैं he, see, it, they, his, him, her, its, their, them एक और यहाँ पे होता है hers ठीक है, her, hers ये हमारे किसमें आते हैं ये सब हमारे third person के pronoun में आते हैं ठीक है तो पहली changing अब हमको prone के अधार पे कैसी करनी होती है पहले oral आप इसको समझ लेंगे जब हमारा reported verb ठीक है, reported verb हमारा past tense में हो reported speech का जो subject होगा वो यदि first person में होता है तो हम क्या करते हैं subject के अनुसार change करते हैं कि subject के अनुसार, reported verb के subject के अनुसार उसके बाद यदि reported speech का subject हमारा second person में होता है तो हम reported verb में आए हुए object के अनुसार change करते हैं subject को यदि हमारा reported speech का subject third person में होता है तो हम indirect बनाते समय कोई भी changing नहीं करते हैं लेकिन tense में changing होती है dear friends सिर्फ subject को हम नहीं change करेंगे buttons हमारा वैसे ही change होगा जैसे पहले हो रहा था तो आईए सबसे पहले हम यह देखते हैं कि first person के pronoun को हम indirect speech में कैसे बदलते हैं तो हमने write किया है first person के pronoun यानि IV ठीक है IV को हम indirect speech पे बदलने के नियम rule number one यदि reported speech में subject यानि करता reported speech का subject होगा main जो होगा वो क्या होगा first person of pronoun यानि IV होगा तो हम क्या करेंगे तो direct speech को indirect speech में परिवर्तित करते समय reported verb के subject के person, number और gender के अनुसार हम reported speech के subject को बदलना चाहिए यानि हमको क्या करना चाहिए हमको यह देखना होगा reported verb का subject क्या है, कौन सा number है, कौन सा person है, यदि मान लीजिए जैसे he है और reported speech में आई है, तो हम report indirect बनाते समय हम I को किस में करेंगे, ही में कर देंगे लेकिन यदि हमारा reported verb C है, तो हम क्या करेंगे यदि reported speech का subject आई है, तो हम उसको किस में करेंगे, C में करेंगे मतलब ध्यान हमको यही देना है कि reported speech का subject यदि IV दिया हुआ है, तो हमको change किसके हिसाब से करना होगा reported verb में आए हुए subject के अनुसार, यानि कौमा के बाहर वाला जो sentence होगा उसके, उसका जो subject होगा, उसके अनुसार हम उसमें सारी changing करेंगे ठीक है, तो हम example के तौर पे आपको समझा रहे हैं, ठीक उत्तिमादे clear हो गई है न, कि क्या करेंगे हम, first person के आए हुए subject के अनुसार हम reported speech को direct में हम बदलेंगे, मतलब उसके बाद हम क्या करेंगे, कौमा को हटा के हम that का प्रयोग करेंगे reported speech के जो tense है, उसमें changing हमें करने ही होगी, यानि वो changing पहले की तरह ही होगी, और जो निकटा सूचक सब्द होगी उनको हम दूरी प्रकट करने वाले सब्दों में आवस्से change करेंगे, यानि ऐसा नहीं कि हम यह सब नहीं करेंगे, सारे reported speech के sentence में परिवर्तन करेंगे, तो आईए हम example को देखते हैं, उसको हम, उसके हिसाब से हम समझते हैं, अब देखिए हमने यहाँ पे लिखा है, सीता said, I have done my homework, अब यहाँ पे dear friends आपको यह देखना है कि reported speech यानि कॉमा के अंदर वाला जो भाग है, उसका subject क्या है? I है, और reported verb का जो subject है, वो क्या है? सीता है, ठीक है? वो किस में है? उसका gender क्या है? female है वो, ठीक है? हम आपको यही बता रहे हैं कि हमको यह देखना पढ़ेगा कि reported verb का जो subject है, वो कौन सा number है, कौन सा gender है या किस person में है उसके हिसाब से हम indirect को जब बनाएंगे तब हम उसके हिसाब से उसको change करेंगे तो हमको इसको कैसे change करना होगा सीता यहाँ पे आपका है सीता said I have done my homework अब हमको changing क्या करनी है I हमारा first person का pronoun है हमको सीता के हिसाब से इसको change करना पड़ेगा तो हम इसको कैसे लिखेंगे कैसे change करेंगे सीता said सीता said कॉमा को हटा के सीता said that I को हम किस में change करेंगे सीता है क्योंकि यह इस त्री लिंग है तो हम इसको किस में change करेंगे सी में change करेंगे ठीक है हम क्या करें यहां पर सी लिखेंगे अब आपको टेंस ध्यान रखना होगा है यह ना है यानि यह पर्फिक्ट है तो इसको हमको किसमें चेंज करना होगा पर्फिक्ट में चेंज करना होगा तो हम यहां पर क्या लिखेंगे कौन सी साहे क्रिया लगाएंगे सी हैड उ है डन अब माई है आई लगा था तो यहां पर माई था है ना अब यहां पर सी लगा है तो हम इसको क्या करेंगे सी के साथ हम क्या लगाते हैं हर लगाते हैं तो हम यहां पर क्या लिखेंगे कि हर ओके क्लियर इतना बाते सौंज में आ गई होंगी ठीक है न कि आई था आई के साथ अपने यहां पर माई लगाया हुआ था यहां पर हमने इसको चेंज किया किसके हिसाब से सी को हमने किसके हिसाब से चेंज किया सीता के हिसाब से I के जगह पर हमने C कर दिया क्योंकि यह हमारा इस तरी लिंक था इस वज़स हमने इसको C बनाया C के इसाफ से हमने यहाँ पर हर लगाया ठीक है Next करते हैं I said I write to my I said I write a letter to my father अब यहाँ पर आप देखिए आपका जो reported verb का subject है reported speech का subject है दोनों I है तो इसमें हम कोई भी changing नहीं करेंगे लेकिन हमको tense में changing करनी होगी यह बात आप ध्यान रखेंगे कि हमको subject में changing नहीं करनी है लेकिन हमको किसमें tense में changing जरूर करनी है तो हम यहाँ पर लिखेंगे I said that I अब आप देखिए I write a letter to my father right यानि आपका present indefinite tense है तो यदि आपका present indefinite tense है तो हम को किसमे चेंज करना होगा present किसमे past indefinite tense में तो past indefinite tense में हम main verb की second form को लगाते हैं तो हम right का क्या लिखेंगे wrote लिखेंगे I wrote a later later to my को हम किसमें करेंगे my में ही कर देंगे ठीक है क्योंकि यहां पे कोई changing नहीं होनी है okay father ठीक अब देखिए तीसरा हमने क्या लिखा है you said I write a letter to my father अब यहां पे देखिए हमने change कर दिया है यहां पे हमारा जो subject है वो क्या हो गया है you है यानि इसका subject reported verb का subject हमारा second person में है reported speech का subject हमारा first person में है तो हमको क्या करना है ध्यान हमको इसी का देना है reported speech का ही देना है कि यदि यह first person में है तो हमको subject के अनुसार यानि reported verb में आये हुए subject के अनुसार ही हमको changing करनी होंगी हम क्या लिखेंगे you said you said that अब I को हम किसमें चेंज करेंगे I जो होगा हमारा यहां पर you है तो उसको हम किसमें चेंज करेंगे you में चेंज करेंगे ठीक है यू, राइट है, राइट को हम किसमें चेंज करेंगे, रोट में, सेकेंड परसन, में वर्ब की सेकेंड फार्म बनाएंगे, यू रोट, ए लेटर, अब यहां पे हमारा माई है, आई था तो माई था, अब यू है तो हमको यहां पे क्या करना होगा, यूर करना होगा, ठीक ह यूर फादर फादर ठीक है इतनी बाते क्लियर हो गई न यहां पर आपको मिस्टिक नहीं होनी चाहिए यसलिए हमने तीन टैप्स के आपको बना के दे दिया कि यदि हमारे संटेंस ऐसे होंगे तो हम उसमें कैसे चेंजिंग करेंगे अब नेक्स हम देखते हैं सेकेंड पर्सन के प्रोनाउन को देखना है कि हम सेकेंड पर्सन के प्रोनाउन की चेंजिंग किसके हिसाब से करते हैं डियर फ्रेंड, second person का जो pronoun होता है, you, your, your, यानि reported speech में, जब second person के pronoun आपको देखें, तो हम changing reported verb के object के अनुसार करेंगे, ना कि subject के अनुसार, ठीक है, ये बात ध्यान देने वाली है, आप इसको दिमाग में रखेंगे, कि जब हमारा reported speech किसमें होगा, second person में होगा, यानि you, your, yours में होगा, तब हम क्या करेंगे, हम changing indirect की reported verb के object के अनुसार हमको उसमें changing करनी होगी, तो हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, reported speech में आए हुए second person के pronoun को reported verb के object के अनुसार बदल देना चाहिए, यानि कॉमा के अंदर का जो subject होगा, वो यदि हमारा second person होगा, तो हम क्या करेंगे, कॉमा के बाहर वाले के sentence को देखेंगे कि उसका object क्या है, परिवर्तर हम उसके हिसाब से उसमें करेंगे, तो example से हम समझते है, example हमने लिखा है, he said to him, you write a letter to your father, अब आप यहाँ पे देखेंगे कि reported speech का जो subject है, वो second person है, यानि you दिया हुआ है, ठीक है, और reported verb का जो object है, वो him है, यानि him third person में है, याद होना चाहिए आपको यह चीज़े, हमने पहले बताया आपको, कि he said to him, him हमारा third person में आता है, you हमारा second person में आता है, तो अब हम क्या करेंगे, इस you को किसके हिसाब से change करेंगे, him के हिसाब से, यानि object के हिसाब से हमको इसमें changing करनी होगी, तो हम क क्या लिखेंगे सबसे पहले हम लिखेंगे ही टोल्ड ही टोल्ड है एक हैंट वह हैंень है यहां पर ही है तो इसके हिसाफ से यो को हम किसी में चारीं किहांगे हैं हमने यहां पर क्या लिखा अब देखें right है right आपका क्या है यानि indefinite में है वो भी present के indefinite में है तो हमको इसको past के indefinite में बनाना होगा तो हम क्या करेंगे right को wrote में कर देंगे that he wrote that he wrote a later to अब यहां पर क्या था यू था यू था यू था ही है तो यहां पर क्या हो जाएगा ही जो हो जाएगा यूर ही जो फादर ठीक है ना इतनी बाते समझ में आ गई next देखते हैं he said to them he said to them you are happy अब यहां पर आप देखिए you हमारा second person में है और यह हमारा किसमे है third person में तो हमको इसको change करना होगा किसमे change करना होगा them के हिसाब से हम इसको change करेंगे तो हम क्या लिखेंगे he told them that they were happy ठीक है हम क्या लिखेंगे he told them he told them that you को हम क्या करेंगे they करेंगे क्योंकि reported verb को object हमारा them है they के हिसाब से हम क्या लगाएंगे word लगाएंगे ठीक है they were happy क्योंकि they हमारा क्या है plural है plural के साथ हम इसा work का यूज करते हैं ना कि वाज का यूज करते हैं ठीक next हम करते हैं he said to you you are happy अब यहाँ पर आप देखें he said to you यह भी object हमारा you है और यह भी object हमारा you है यहानी दोनों हमारा किसमे है second person में ही है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे कोई changing नहीं करेंगे बस हमको tense में changing करनी होगी तो हम क्या करेंगे he told you he told you यह चीज आप ध्यान देंगे tense में परिवर्तन होना है ठीक है he told you that you were happy यू है यो के साथ हम क्या लगाते हैं वर लगाते हैं वाज नहीं लगाते हैं नेक्स हम ट्राइक करते हैं he said to her you are happy अब यहाँ पर आप देखिए object जो है वो आपका क्या हो गया है gender आपका change हो गया है है ना हमने बताए आपको कि हम क्या करेंगे हमको number person gender सब देखना है उसके हिसाब से हमको changing करनी होगी अब reported verb का जो आपका gender है वो change हो गया है तो हम इसको इसके हिसाब से change करेंगे यानि इस यू को हम इस object यानि इस gender के हिसाब से परिवर्तन करके हम लिखेंगे तो क्या लिखेंगे he told he told her that अब you को हम क्या करेंगे हर है तो हम इहां पर क्या करेंगे c करेंगे ठीक है c c एक वचन है तो हम इस वचन के साथ क्या लगाएंगे वाज लगाएंगे c वाज happy समझ में आ रहा है ना इतनी बाते समझ में आनी चाहिए आपको बहुत मुस्किल नहीं है बहुत इजली हम आपको समझा रहे हैं अब देखिए he said to me you are happy अब यहां पर हमने object को change कर दिया object को हमने आपका क्या कर दिया first person कर दिया reported verb को object हमारा first person हो गया and reported speech को subject हमारा किसम है second person में है तो अब तो आपके दिमाग में बाते बैठ गई होंगी हमको change कैसे करना होगा तो हम क्या करेंगे यहां पर ही टोल्ड मी he told me that अब क्या करेंगे you है second person है और यह हमारा me है तो हमको इसको इसके हिसाब से change करना होगा तो हम यहां पर क्या लिख देंगे I लिख देंगे I was happy अब आप यह सोच रहे होंगे कि हमने यहां पर I के साथ watch क्यों लगाया है ना I के साथ हमको क्या लगाना चाहिए था I am लगाना चाहिए था तो dear friends past tense में I को हम हमेशा singular मानते हैं ना की plural मानते हैं present होता तो हम वहां पर I am लगाते लेकिन हम इसको किसमे लगाएंगे हम past में change करेंगे तो past में I को हम हमेशा क्या मानते हैं singular मानते हैं तो हम देठे हैं थाड़ परसद के प्रोनाउन को हमको कैसे चेंज करना है है अधियर फ्रेंड थाड़ परसन का जो प्रोनाउन है वो क्या है देखे सी हर स्जार दे समय हम सब्चक्रिप कौई भी परिवर्तन नहीं करते हैं uto हम जयों कातियों राइट कर देते हैं लेकिन हम परिवर्तन किसमें करते हैं टेंस में करेंगे लेकिन हम उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं करेंगे किसमें सब्जेक्ट में हमको कोई परिवर्तन नहीं करना होगा बाकी जो टेंस है उसमें हम चेंजिंग कर लेंगे तो हमने ल सबसे पहले हम क्या लिखेंगे ही टोल्ड हर देट ही वाज वेरी हैपी ठीक है ही के साथ हमने क्या लगाया हां पर वाज लगाया ही इज था यह हमारा प्रिजेंटेंस में था हमको को किसमें चेंज करना था पास्टेंस में करना था पहले के लेक्चर को आदी आपने देखा होगा तो आपको टेंस मालूम होंगे कि हमको किसको किसमें चेंज करना है अब हम आपके लिए थोड़ा सा बिसेश नियम बताते हैं कि जो थोड़े से कुछ अपवाद टाइप से होते हैं उसको हम कैसे करते ह गया हो तो उसे अपनी और से थर्ड परसन मानकर इंडारेक्ट इस परिवर्तन करते हैं डिया फ्रेंड्स अब यहां पे आप देखिए कि यदि आपको डायरेक्ट प्रोनाउन के साथ आ रहा है यानि आपके रिपोर्टेट स्पीच में प्रोनाउन है और आपका जो रिपोर कि यू वारा इस्टूडेंट अब आप यहां पे देखिएंगे सेट के बाद कोई भी अबजेक्ट नहीं है ठीक है कोई आपक नहीं है लेकिन हमने इंडारेक्ट में मान लिया तू ही इससे कहता है ठीक है वह उसने किस से कहा उससे कहा हिम हमारा थर्ड परसन है थो हमको क् said that he was a student बात समझ में आई कि नहीं आई एक बार आप रिपीट कर लीजेगा कि जब भी हमारा reported verb में object ना दिया गया होगा यानि set के बाद कोई object नहीं होगा तो हम क्या करेंगे indirect बनाते समय हम उसको अपने हिसाफ से third person person के subject को object को हम वहापे मानेंगे उसके हिसाफ से हम indirect speech में परिवर्तन करेंगे जैसे कि हमने example यहाँ पे लिखा हुआ है he said to you are a student हमने यहाँ पे इसको to him को object माना हुआ है है ना to him को object मान लिया था तो हमने indirect बनाते समय क्या कि या that conjunction that का प्रियोग करके him के हिसाफ से हमने you go किसमे change कर दिया him में change कर दिया और he के हिसाफ से हमने वाज लगाया क्योंकि ही हमारा singular subject है तो हम यहाँ पे वाज का प्रियोग करेंगे ठीक है ना इतनी बाते clear हो गई अब हमने यहाँ पे आपको थोड़ा सा समझने के लिए कुछ right क्या हुआ है कि हम person को कैसे समझेंगे उसको किस सूत्र के हिसाफ से समझते हैं तो son के हिसाफ से हम उसको समझते है यानि first person को हम s कहते है second person को हम o कहते है and third person को हम n कहते है ऐसा हम क्यों कहते है son क्योंकि first person में जो s होता है s का मतलब होता है subject तो हम क्या करते हैं फर्स्ट पर्सन के यानि सब्जेक्ट को हम किसके हिसाफ से चेंज करते हैं सब्जेक्ट के अंसार चेंज करते हैं फर्स्ट पर्सन हमारा सब्जेट के हिसाफ से चेंज किया जाता है एंड जो सेकंड पर्सन हमारा होता है वो ओ है तो इसको हम किसके बना दिया जाता है SON और इसका जो संख्यात्मक इसको बताते हैं यानि 123 ठीक है तो एक को हम क्या करते हैं फॉर्स्ट पर्शन के अंतरगत रखते हैं और तु को हम सेकेंड पर्शन के अंतरगत रखते हैं तो यह हमारा S हो गया 2 के नीचे O हो गया 3 के नीचे N हो गया S, O, N, 123 ठीक है 110 का मतलब हो गया 1st person, 2nd person, 3rd person S, O, N का मतलब हो गया subject, object and no changing ठीक है यहाँ पर हम subject के हिसाब से change करना है object के हिसाब से change करना है and इसमें no changing 3rd person में हमें कोई changing नहीं करनी होती है टेंस में हम changing करते हैं दूरी प्रिकट निकटता सूचक सब्दों में हम changing करते हैं लेकिन हम subject में कोई भी changing नहीं करते हैं तो dear friends, I hope ये lecture आपको समझ में आया होगा पसंद भी आया होगा तो next lecture में हम मिलते हैं नए topic के साथ